उपभोकता किर्प्या ध्यान दे जेब धिली करने की पूरी प्लानिंग हो गई है अब आप यू सोच रहे होंगे कि मैं ऐसा क्यूं बोल रही हूं तो आपको बता दू बिजली बिल में बड़ा बदलाव होने जा रहा है जिसका सीधा असर आपकी जेब पर परेगा बिहार में बिजली उपभोकता के लिए बड़ी खबर है नय साल में बिजली बिभा की ओर से उपभोकताओ को बड़ा जटका देने की तैयारी हो चुकी है महागडबंदन की सरकार में न्यू इयर में ग्रामीन और सहरी उपभोकताओं की जेब धीली करने की पूरी प्लानिंग हो चुकी है आपको बता दे कि इस फैसले का पूरा असर उपभोकताओं पर बड़ेगा इस्तिती ये है कि बिजली कमपनियों ने फिक्स चार्ज में बड़ा बदलाव लेने का फैसला ले लिया है नए साल में बिजली उपभोकताओं को 440 वोल्ट का जटका लग सकता है इसका सीधा असर उपभोकताओं की जेब पर परेगा इसमें ध्यान देने वाली बात ये है कि इसका सीधा असर ग्रामीन और सहरी इलाकों से उपभोकताओं पर पर परेगा उपभोकताओं को बढ़ी हुई बिजली दर की मार छेलनी पर सकती है इसे लेकर अब विधुत विनियामक आयोग अगामी 20 जनवरी से सुनवाई करेगा इस जन सुनवाई में कोई भी आम उपभोकता अपना पक्ष आयोग के सामने रख सकता है बिजली कमपनियों की ओर से घरेली उपभोकताओं को बिजली किमतों में 2.56 रुपे से लेकर 3.40 रुपे तक प्रती यूनिट बढ़ोतिरी का प्रस्ताव दिया गया है जानकारी के मुताबिक ग्रामिन छेतरों के घरेली उपभोकताओं के फिक्स चार्ड में डबल और सहरी उपभोकताओं के फिक्स चार्ड में डबल से भी जादा बढ़ोतिरी का प्रस्ताव दिया गया है इस प्रस्ताव पर 20 जनवरी से बहस सुरू होगी बिजली कंपनियों की ओर से मिल रही जनकारी के मुताबिक 20 जनवरी को वालमी की नगर और 24 जनवरी को कैमुर के भबुआ और 27 जनवरी को भागलपूर में बिजली कंपनी के अधिकारी लोगों के पक्च सुनेंगे वही दूसी ओर एक फरवरी को अरवल और दस फरवरी को पुर्णिया के साथ 17 फरवरी को पट्टा में आयोग जन सुनवाई करेगा इस जन सुनवाई में आयोग के अधिकारियों के अलावा उपभुकताओं की ओर से साथ बिहार और नौर्थ बिहार पावर डिस्ट्रिब्यूशन कमपनी के अधिकारियों का पक्ष सुना जाएगा उसके बाद बिजली कंपनी का पक्च सुनने के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया जाएगा आयोग इस मार्च के अंत तक अपना फैसला सुनाएगा ये फैसला 1 अप्रिल 2023 से 31 मार्च 2024 तक लागू कर दिया जाएगा जानकारी के मुताबिक बिजली भुकताओं को पहले से ये तैय किम्तों पर सबसीदी मिल रही है ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें एक न्यूस 24